Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। सो friends, अगर आप railway में जॉब लेना चाहते हैं, इंडियन railway में जॉब करना चाहते हैं, तो इस video में मैं आपको ITI trades के बारे में बताऊंगी। वैसे इंडियन railway में जो वैकेंसीज आती हैं वो after 10th, 12th and ITI holders के लिए, साथ ही ग्रेजुएट कैंडिडेट के लिए भी, यहाँ तक कि जो इंजीनियरिंग है किया हुआ है या फिर जिन्होंने डॉक्टर डिग्री ली हुई है उनके लिए भी वैकेंसीज निकलती हैं। लेकिन हम इस video में जानेंगे ITI के बेस पर अगर आप railway में जॉब लेना चाहते हैं, आप ITI करके, तब आप आ, किस ITI trade से या कौन-कौन से ट्रेड्स हैं जिनसे अगर आप ITI करते हैं तब आपको railway में जॉब आसानी से मिल सकती है, क्योंकि इन्हीं trade से रिलेटेड जो वैकेंसीज हैं railway में ज़्यादातर निकलती हैं। ओके, सो अगर आप आफ्टर 10th या 12th job लेना चाहते हैं ITI के बेस पर, तो video को एंड तक देखेगा। मैं आपको जो इंपॉर्टेंट ट्रेड्स हैं जिनसे ज़्यादातर वैकेंसीज आती हैं railway में, उन्हीं के बारे में आगे बताने वाली हूँ। Video स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप channel पर पहली बार विजिट कर रहे हैं या आपने अब तक channel को subscribe नहीं किया है, channel को subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करने से आपको notification टाइम से मिलेगा जब भी मैं कोई न्यू video अपलोड करूंगी। सो चलिए video स्टार्ट करते हैं। ओके friends, सो अगर आप ITI करेंगे आफ्टर 10th या 12th, तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आपको ड्यूरेशन क्या रहेगा, कितना टाइम लग सकता है ITI करने में। तो इसका जो ड्यूरेशन है वो trade पर डिपेंड करेगा, आप किस trade से करते हैं। अगर मिनिमम देखें तो 6 मंथ एंड मैक्सिमम 2 इयर्स, या कभी-कभी किसी किसी trade के लिए 3 इयर्स भी रहता है, लेकिन वैसे 6 मंथ से लेकर के 2 इयर्स तक का ड्यूरेशन यानी आपको ये लग सकता है ITI कंप्लीट करने में। ठीक है, तो आप ITI करेंगे, आपको 6 मंथ से टू, टू इयर्स तक का ड्यूरेशन रहेगा। अगर हम बात करें railway job की, आप ITI करने के बाद railway में जॉब लेना चाहते हैं तो किस ग्रुप में आपको जॉब या पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके पहले मैं video अपलोड कर चुकी हूँ, railway के कई वीडियोस अपलोड किए हैं जिसमें आपको बताया है कि इंडियन railway में जो वैकेंसीज निकलती हैं group A, C and D, इनमें से जो ग्रुप बी रहता है उसके लिए भर्ती नहीं की जाती है, वो प्रमोट किए जाते हैं ग्रुप सी से और ग्रुप बी में आप पहुंचते हैं। ओके, सो 4 ग्रुप रहते हैं railway, इंडियन railway में, लेकिन भर्ती 3 ग्रुप में की जाती है। अब ITI के बेस पर आप किस ग्रुप के लिए अप्लाई कर सकते हैं, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो यहाँ पर जो वैकेंसीज हैं ITI होल्डर्स के लिए, अगर आप railway में अप्लाई करते हैं तो आप group C and group D के लिए एलिजिबल रहते हैं। लेकिन ये डिपेंड करता है trade पर। ग्रुप सी के लिए कुछ ट्रेड्स हैं जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो वैकेंसीज आती हैं आप ग्रुप डी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Railway ग्रुप डी में ज़्यादातर वैकेंसीज, ज़्यादातर ट्रेड्स के लिए वैकेंसीज निकलती हैं, तो आप railway ग्रुप डी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन कुछ ट्रेड्स हैं जिनके द्वारा आप अगर ITI करते हैं तो आप railway ग्रुप सी में भी अप्लाई कर सकते हैं।
अब हम बात करें अगर railway में, railway group C में भी आप कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो railway group C को टू टाइप्स में डिवाइड किया गया है। जो पोस्ट है ग्रुप सी की उसको टू टाइप्स में डिवाइड किया है, technical and non technical. Technical जो पोस्ट रहती है उनके लिए इंजीनियरिंग में डिप्लोमा वगैरह या फिर आपने ITI किया हुआ है कुछ सिलेक्टेड trade से तो ही आप अप्लाई कर सकते हैं। और टेक्निकल में जैसे कि आपका असिस्टेंट लोको पायलट या टेक्नीशियन जो पोस्ट रहती है उनके लिए। और इससे भी डिटेल अगर आप चाहते हैं तो असिस्टेंट लोको पायलट आप कैसे बने, अगर आप इस पर चाहते हैं, वीडियो अपलोड किया है, लिंक आपको आई बटन पर मिलेगी, वहाँ से आप चेक कर लीजिएगा। या फिर आप railway job profile playlist है आप उसको चेक कीजिए, उसमें railway से जुड़ी हुई सारी वीडियोस अपलोड की हुई हैं लगभग सभी पोस्ट के ऊपर, ठीक है। और बाकी का अगर जो अदर trade से आप करते हैं तो उनसे आप railway group D के लिए एलिजिबल रहते हैं। अब हम जानेंगे ITI में कौन-कौन से ट्रेड्स हैं जिनसे अगर आप ITI complete करते हैं तो आपको railway में जॉब मिल सकती है। तो इसमें सबसे पहले जो ट्रेड्स हैं वो है इलेक्ट्रीशियन। आप इलेक्ट्रीशियन से अगर ITI कर लेते हैं तब आपको जॉब मिल सकती है। एंड फिटर, फिटर भी काफ़ी पॉपुलर है, काफ़ी पसंद किया जाता है और इसके लिए भी वैकेंसीज लगभग सभी डिपार्टमेंट्स में ही निकलती हैं। इलेक्ट्रीशियन, फिटर, इनके लिए वैकेंसीज ज़्यादातर सभी डिपार्टमेंट्स में, प्राइवेट गवर्नमेंट सेक्टर दोनों जगह ही वैकेंसीज काफ़ी रहती हैं। नेक्स्ट है turner, radio and TV, welder, carpenter, painter, diesel mechanic, civil engineering, mechanical engineering, electrical engineering, draftsman mechanical engineering, automobile engineering and computer science technology. So ये कुछ ट्रेड्स हैं, इसके अलावा और भी कुछ ट्रेड्स हैं, लेकिन ये इंपॉर्टेंट ट्रेड्स हैं जिनसे अगर आप करते हैं तो ग्रुप सी एंड डी दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कुछ ट्रेड्स ग्रुप डी के लिए एंड कुछ ट्रेड जैसे कि इंजीनियरिंग से रिलेटेड जो ट्रेड्स हैं उनके लिए आप ग्रुप सी के लिए भी एलिजिबल रहते हैं। अब अगर आप बिजली से संबंधित कार्य करना चाहते हैं, अगर आपका इंटरेस्ट है बिजली से रिलेटेड जो वर्क करने में, तब आप electrical, wireman, electronic trade choose कर सकते हैं। सो अगर आप बिजली से रिलेटेड कोई भी काम करना चाहते हैं और इसके लिए भी वैकेंसी सभी डिपार्टमेंट्स में लगभग निकलती ही हैं, तब आप इलेक्ट्रिकल से ITI कर सकते हैं, वायरमैन से कर सकते हैं या फिर आप इलेक्ट्रेड चूज कर सकते हैं। ओके, सो ये आप पर डिपेंड करता है आप कौन सा ट्रेड चूज करते हैं। नेक्स्ट अगर हम आ, आपकी चॉइस के अकॉर्डिंगली अगर देखें तो अगर आपको इंटरेस्ट है आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग कर सकते हैं, टर्नर, मशीनिस्ट से कर सकते हैं। अगर आप मैकेनिकल फील्ड में जाना चाहते हैं, कई कैंडिडेट होते हैं जिनका इंटरेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है एक तो, तो जो मैंने आपको ट्रेड्स बताए आप अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। ये सभी railway में वैकेंसीज के लिए रहते हैं, ठीक है। सो अगर आप मैकेनिकल में इंटरेस्ट रखते हैं तब आप इसमें टर्नर से कर, कर लीजिए, मैकेनिकल इंजीनियरिंग से या मशीनिस्ट से कर लीजिए। इसके बेस पर भी आपको railway में जॉब मिल सकती है।
और अगर आप railway group D and C दोनों में से किस ग्रुप की जॉब लेना चाहते हैं, इस पर भी डिपेंड करता है। आप ग्रुप सी में अगर जॉब लेना चाहते हैं तब आप इंजीनियरिंग से रिलेटेड जो ट्रेड्स हैं उनसे आप कीजिए, तो आप ग्रुप सी के लिए एलिजिबल रहते हैं। और जिसमें कि सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली जो पोस्ट है वो है assistant loco pilot. Assistant loco pilot के लिए आप अप्लाई कर सकेंगे। और अगर आप ग्रुप डी में जाना पसंद करते हैं, ग्रुप डी की जॉब लेना चाहते हैं, तब आप फिटर, टर्नर या जो अदर आ, मैंने आपको ट्रेड्स बताए हैं आप उनसे कर सकते हैं। अब ये जो ट्रेड्स हैं वो डिपेंड ये भी करेगा कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या है। क्वालिफिकेशन के बेस पर भी आप ट्रेड चूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप ITI के कुछ ट्रेड्स हैं जो आठवीं पास, एट्थ पास करने के बाद आप कर सकते हैं, तो अगर आप सिर्फ और सिर्फ एट्थ पास हैं तब कुछ ट्रेड्स एट्थ पास के लिए, सभी ट्रेड्स आप नहीं कर सकते, कुछ ही ट्रेड्स हैं जो आप आफ्टर एट्थ कर सकते हैं। इसी तरह से अगर आप सिर्फ और सिर्फ टेंथ पास हैं तब कुछ ट्रेड्स हैं जो टेंथ पास कैंडिडेट के लिए हैं, टेंथ पास करने के बाद आप कर सकते हैं। और बाकी के जो ट्रेड्स हैं वो ट्वेल्थ पास के बाद, यानी मिनिमम क्वालिफिकेशन इसमें एट्थ पास से लेकर के ट्वेल्थ पास तक रहती है, या फिर आप आगे भी करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। सो, आपकी क्वालिफिकेशन पर भी डिपेंड करेगा और आपके चॉइस पर भी कि आपको किस में इंटरेस्ट है इस पर भी, या फिर आप railway में किस ग्रुप में जॉब करना चाहते हैं। सो, आप ये पूरी तरह आप पर डिपेंड करता है, आप जिसमें भी इंटरेस्ट रखते हैं या आपकी जो भी क्वालिफिकेशन है उसके बेस पर आप ट्रेड चूज कर सकते हैं। ओके friends, तो railway में आप जॉब लेने के लिए कौन-कौन से ITI trades हैं, कोर्सेज हैं जिनको आप कर सकते हैं और आपको railway में जॉब मिल सकती है, इससे रिलेटेड मैंने जानकारी आपको इस video में दी है। I hope आपको ये video पसंद आया होगा और हेल्पफुल भी रहा होगा। अगर video आपको पसंद आया हो या थोड़ा बहुत भी हेल्पफुल रहा हो तो video को लाइक कर लीजिएगा। video को लाइक करने के साथ channel को subscribe कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलेगा ताकि notification आपको टाइम से मिल सकेगा। Thank you.